हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं को देखते हुए दो यूनिट बनाने का निर्नाई लिया मौसमी बीमारी डेंगू के बढ़ते मरीजों के मध्य नजर एतिहात बरतने के दिये निर्देश बाढ़ मेर चार सितंबर दोहजार रिकीस बाढ़ मेर विधायक मेवाराम जेन ने राच की चिकित साले बाढ़ मेर क का दौरा कर है विभिन वार्डों का दौरा कर विवस्थाम की समिक्षा की एक्सरे रूम का किया निरिक्षिंद। विधायक जेन ने कहा कि लगतार मॉनिटरिंग एवं सभी की सहीयोग से अब रोजाना 300 से अधिक X-ray Report हॉस्पिटल में हो रहे हैं एवं इसे तो बहतर मशीने हॉस्पिटल में लगी हुई है विधायक जेन ने होस्पिटल की विभीने लाबोर्टरिस का नेक्शिन कर उनमें कारेरत करमचारियों से चर्चा कर ज्यादा से ज्यादा मरीजों की जाच होस्पिटल में करने एवं उछ गुणवंता से करने पर चर्चा की विधायक जेन ने कहा कि हमारा हॉस्पिटल अब मेडिकल कॉलेज का हॉस्पिटल है यहाँ पर भेतर जांच मशीने लगी हुई है इसलिए गुणवत्ता पूर्ण रिपोर्ट आये इस बात का हमें ख्याल रखना चाहिए इस है तू और भी कोई गुणवत्ता पूर्ण मशीन की अगर हमें जरूरत होगी तो भी करे की जाएगी हमारे उदेश है कि बहतर गुणवत्ता पूर्ण उपचार हो नेत्र विभाग को मजबूत करने पर हुई चर्चा आखो के ऑपरेशन हॉस्पिटल में ज्यादा से ज् दिए है इससे पहले हाट के मरीजों का जांच है तू एको मशीन घरी देजाएगी जिससे कि हाट के मरीजों कोु इससे राहत मिलेगी शीशू रोग विभाग में कारे की अधिकता को देखते हुए दो यूनिट बनाने का निर्ने भी लिया गया हॉस्पिटल में शीशू रोग विभाग का कारे बहुत बहुत जल्द शुरू कर दिये जाएंगे हॉस्पिटल में खिन्यशू करने टुरू कर दे एक पोणद दो जारा श